अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो देखिए, आज मैं लेके आई हूँ koffte recipe जो बहुत ही ईजी वे में मैंने बनाकर तैयार किए हैं। तो वीडियो देखिएगा बिना स्किप किए। तो चलिए koffte recipe बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, कोफ्ते बनाने के लिए मैंने इधर ले लिया है कीमा। तो ये मैंने अच्छी तरह से धोकर साफ़ करके रख लिया है बॉल के अंदर। तो चलिए इसमें कुछ मसाले मिलाते हैं। तो देखिए, इन्हें तैयार करने के लिए मैंने इधर ले लिए हैं दो प्याज और ये हरी मिर्च। तो इनको हम चॉपर में बारीक पीस लेते हैं। तो देखिए, ये लिया है मैंने चॉपर, चाहे आप हाथ से भी इनका आराम से बारीक बारीक इन्हें चॉप कर सकते हैं। तो चॉपर में जल्दी काम हो जाता है। तो देखिए, मैं चॉपर में इन्हें पीस लेती हूँ। तो देखिए, इन्हें बारीक बारीक कट करके हम चॉपर में पीस कर तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप मेरी इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके बताएं, और वीडियो ज़रा भी अच्छी लगे तो एक लाइक देना बिल्कुल ना भूलें। तो देखिए, इस तरीके से प्रेस कर कर हमने तैयार कर लिया है ये सारा का सारा प्याज और हरी मिर्च को पीस कर। तो इधर ले लिया है फिर से कीमा। तो ये प्याज और हरी मिर्च हमने जो पीस के रखी है बारीक, तो मिला देते हैं इसके अंदर। तो देखिए, इसके अंदर मिलाएंगे चने। चने का आटा है, मैंने चने को पीस लिया था मिक्सी में, तो इसे भी डाल देते हैं इसके अंदर। और इसी में डाल देते हैं खूब सारा हरा धनिया। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है मेरे पास लहसुन और खसखस का पेस्ट, ये मैंने भी पीस कर डाला है। थोड़ी सी खसखस ज़रूर डालें इसके अंदर, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो थोड़ा सा डाल देते हैं पिसा हुआ गरम मसाला, और इसमें डाल देते हैं एक अंडा, जिससे कोफ्ते बिल्कुल भी नहीं फूटते हैं। तो अगर आपके कोफ्ते फूटते हैं तो आप अंडा ज़रूर डालें, बहुत अच्छा टेस्ट भी होता है और कोफ्ते बिल्कुल भी नहीं फूटते हैं। तो इसमें डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो इसमें डाल देते हैं थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसमें हरी मिर्च भी है, थोड़ा लाल मिर्च देखकर डालिएगा। तो सभी को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। तो देखिए, आराम से इन्हें मिलाकर सभी को तैयार करके दिखाती हूँ आपको। तो लीजिए फ्रेंड्स, सब सारा का सारा कीमा हमारा अच्छी तरह से मिलकर तैयार हो गया है। तो इसके कोफ्ते बनने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका है ये। तो चलिए इसके हम कोफ्ते बना लेते हैं। तो देखिए, हाथ में लगाएंगे हम ऑयल थोड़ा सा, ताकि अच्छी तरह से गोल बने। देखिए फ्रेंड्स, मैंने अच्छी तरह से इसे दबा दबा कर कोफ्ता बनाकर तैयार कर लिया है। तो इसी तरीके से बाकी कोफ्ते भी मैंने तैयार कर लिए हैं। तो देखिए आप। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। कोफ्ते बिल्कुल बनकर तैयार हो गए हैं। तो देखिए कितने सारे बनकर तैयार हो गए हैं।
तो चलिए गैस की तरफ़ चलते हैं। गैस पे रख दिया है मैंने प्रेशर कुकर, उसमें डाल दिया है कुकिंग ऑयल। आप चाहे भगोने में भी बना सकते हैं इन्हें, लेकिन मुझे थोड़ा सा जल्दी बनाना था तो मैंने प्रेशर कुकर के अंदर बनाया इन्हें। तो देखिए ऑयल जैसे गर्म हो जाता है, हम डाल देंगे इसके अंदर एक प्याज और प्याज को कर लेते हैं गोल्डन। फ्रेंड्स, बहुत ही झटपट से बन जाते हैं इस तरीके से कोफ्ते, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी ज़रा भी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर दें। तो देखिए गोल्डन हो गई हैं प्याज, तो इन्हें निकाल लेते हैं बाहर। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने प्याज निकाल ली हैं बाहर। तो चलिए इसमें गरम मसाले डाल लेते हैं। तो थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं मैंने, जीरा, काली मिर्च, लौंग, इलायची और जीरा, ये डाल देते हैं इसके अंदर। गरम मसाला ज़्यादा मत डालिएगा, थोड़ा ही डालिएगा। तो देखिए ये मेरे पास दो प्याज हैं जो मैंने पीस ली थी, इनको बारीक पीस कर तैयार कर लिया था। तो इनको भी डाल देते हैं ऑयल के अंदर और एक मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेते हैं प्याज को। और प्याज के साथ ही मिला देते हैं लहसुन अदरक का पेस्ट। तो फ्रेंड्स, इस टाइम पे करेंगे हम अच्छी तरह से भुनाई। जितना हमारे लहसुन अदरक प्याज अच्छी तरह से भूनेंगे उतने हमारे कोफ्ते अच्छे बनेंगे। तो इस टाइम पे थोड़ा सा टाइम लीजिएगा मसाले भूनने में। तो देखिए अच्छी तरह से भूनकर तैयार हैं। तो इसमें डालते हैं कुछ सूखे मसाले, धनिया, नमक, लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च सिर्फ कलर के लिए, और थोड़ी सी हल्दी। तो अच्छी तरह से चला लेते हैं इन्हें भी। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाला बिल्कुल तैयार हो गया है। ऑयल भी देखिए साइड में आ गया है। तो इसमें डाल देते हैं थोड़ी सी दही, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बिल्कुल कोरमे वाला टेस्ट आता है इसके अंदर। और जो हमने प्याज रखी थी ब्राउन करके वो भी डाल देते हैं बारीक करके। तो दही और प्याज को भी अच्छी तरह से भून लेते हैं मसाले के साथ में। तो लीजिए फ्रेंड्स, मसाला बिल्कुल हमारा तैयार हो चुका है। तो इसके अंदर डाल देते हैं ये कोफ्ते जो हमने बनाकर तैयार किए थे। तो आराम से डाल देते हैं मसाले के साथ में। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं थोड़ी सी यहाँ पर आपको वीडियो दिखाना भूल गई थी, तो थोड़ी सी स्किप हो गई थी मुझसे वीडियो। तो जैसे ही मसाला हमारा अच्छी तरह से भुन गया था कोफ्ते के साथ में, तो मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। और पानी आप अपने हिसाब से डालिएगा, कम या ज़्यादा। तो देखिए मैंने दो आलू भी डाले हैं इसमें, क्योंकि बच्चे आलू पसंद करते हैं खाना, तो मैंने थोड़े से बच्चों की वजह से आलू डाले हैं। आप चाहे आलू स्किप कर सकते हैं। तो देखिए आपको ज़्यादा ग्रेवी वाले पसंद हैं तो थोड़ा सा पानी थोड़ा सा ज़्यादा रखिएगा। तो मैंने एक गिलास में पूरा पानी डाल दिया है और अच्छी तरह से इन्हें चलाएंगे। चलाकर मैं लगा देती हूँ इसका लीड और इसमें ले लेते हैं दो सीटी। उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
फ्रेंड्स, बहुत ही झटपट से बनकर तैयार हो जाते हैं इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो सीटी लगा ली थी इसमें, तो मैं दिखा रही हूँ आपको। तो देखिए बिल्कुल कोफ्ते हमारे बनकर हो गए हैं तैयार। तो फ्रेंड्स, कैसे लग रहे हैं देखने में मुझे कमेंट करके बताएं और अपना फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। तो कोफ्ते हमारे बिल्कुल तैयार हो गए हैं। तो ऊपर से गार्निश कर देते हैं हरा धनिया। तो फ्रेंड्स, मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे कोफ्ते बिल्कुल बनकर तैयार हो गए हैं। तो आप इन्हें चपाती के साथ खाएं या तंदूरी रोटी के साथ खाएं, बहुत ही मज़े के लगते हैं। तो फ्रेंड्स, आप कब बना रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो recipe ज़रा भी पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। तो देखिए मज़ेदार से कोफ्ते तैयार हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसी तरीके से बने रहें। मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।